हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि पशुओं में किसी भी तरह के घाव को सुखाने की अच्छी एंटीबायोटिक बोलस। यदि पशुओं में किसी भी तरह का यदि घाव हो जाता है तो उसमें सुखाने के लिए कौन सी अच्छी एंटीबायोटिक बोलस का प्रयोग करना चाहिए, आज की वीडियो के अंदर डिटेल से बताऊंगा। उसके अंदर क्या साल्ट होता है, उसकी कितनी डोज देनी चाहिए बेस्ट, जिससे पशुओं के किसी भी तरह का घाव हो वह आसानी से सूख सके यानी भर सके। बहुत इस तरह के कमेंट्स आते आ रहे थे वेटरनेरियन के कि सर इस तरह की एंटीबायोटिक बोलस बताएं जिसके अंदर साल्ट ये हो, वह एंटीबायोटिक बोलस जो कि पशुओं में देने पर पशुओं के घाव भर जाएं। क्योंकि बहुत इस तरह के एरिया होते हैं वहाँ पर आप लगातार कंटिन्यूटी या कोई भी किसी भी तरह के पशु में यदि घाव हो जाते हैं तो इसमें कंटिन्यूटी आप यदि इंजेक्शन नहीं लगा सकते हैं तो वहाँ पर ये बोलस दे करके भी उन पशुओं को घाव को अच्छी तरह से सुखा सकते हैं। बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक है और कितनी डोज देनी चाहिए, कैसे देनी चाहिए, पूरी डिटेल से बताया जाएगा। वीडियो लंबी होगी, स्किप करके देखना, पूरा देखना। देखो पशुओं में किसी भी तरह का घाव हो, घाव कैसा हो, यदि किसी भी तरह से वायरल इन्फेक्शन हो गया, जिस तरह से वायरल में आपने देखा होगा कि लंपी स्किन डिजीज़ है, लंपी स्किन डिजीज़ में बहुत इस तरह के शरीर पर घाव हो जाते हैं, उन घाव को सुखाने के लिए भी उन एंटीबायोटिक बोलस का प्रयोग जो हमारे एरिया में लंपी स्किन डिजीज़ आई थी हमने बहुत किया था और बहुत ही अच्छा रिजल्ट उन बोलस से पाया था। इसी तरह से यदि पशु में जिस प्रकार से एफएमडी हो गई, खुरपका मुँहपका हो गया, उस स्थिति में पशु में यदि घाव हो गए हैं तो वहाँ पर भी आप उन बोलस का प्रयोग कर सकते हैं। यदि पशु में जो वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, वायरल इन्फेक्शन होने की वजह से यदि किसी भी तरह का यदि घाव हो जाए तो उस स्थिति में आप उन बोलस का, एंटीबायोटिक बोलस का प्रयोग करवा सकते हैं, वहाँ पर बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ यदि पशु में कोई भी यदि कहीं पर यदि गिर गया, चोट लग गई, उसकी वजह से यदि वहाँ पर घाव हो गया, या यदि पशु कहीं पर यदि तार से कुछ भाग कट गया या किसी नुकीली वस्तु से यदि पशुओं के शरीर का कुछ भाग कट गया है, वहाँ पर घाव हो गया है, तो भी आप प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ यदि पशु पशु हैं जिस प्रकार से सींग है, उनका सींग टूट गया, वहाँ पर घाव हो गए तो प्रयोग कर सकते हैं। या किसी भी तरह से यदि पशुओं के जो थन है वो फट जाते हैं, वहाँ पर घाव हो जाते हैं, यानी शरीर के किसी भी अंग पर किसी भी तरह का यदि घाव हो गया हो, फोड़े फुंसी हो गई हो, उसकी वजह से यदि घाव हो गया हो, वह यदि सूख नहीं रहा है तो उस स्थिति में उन एंटीबायोटिक्स बोलस का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। एक और बताना चाहता हूँ कि जो भी यदि मैं बोलस बता रहा हूँ वह सभी के सभी बोलस यदि आप अपने पशुओं में प्रयोग करवाएंगे तो कोई भी एंटीबायोटिक बोलस यदि आप प्रयोग करवाते हैं तो उसमें ज़रूर थोड़ा दूध में प्रभाव पड़ता है। जो दूध देने वाले पशु हैं दूध की मात्रा ज़रूर कम होती है क्योंकि एंटीबायोटिक बोलस ऐसी होती है। लेकिन कुछ इस तरह के एंटीबायोटिक बोलस बता रहा हूँ जिसमें पशुओं में किसी भी तरह के रुमन में माइक्रोफ्लोरा की संख्या को कम नहीं होने देते हैं, यानी पशुओं की भूख भी कम नहीं होगी। उन Bolus में कुछ इस तरह के एंजाइम्स या मिले हुए हैं जो कि पशुओं की रूमन को भी अपसेंट नहीं करेंगे। बहुत अच्छे एंटीबायोटिक हैं, उनका प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको जो बोलस बता रहा हूँ वह बोलस है जिस तरह से विरबे की आती है Lixen tablet. Lixen tablet जिसके अंदर साल्ट आता है सिपालिक्सिन, यानी सिपालिक्सिन जो टेबलेट आती हैं, इस टेबलेट का प्रयोग पशुओं में यदि किसी भी तरह का यदि घाव हो जाता है तो आप प्रयोग कर सकते हैं। जो बड़े पशु हैं, लार्ज Animals हैं, जिनका बॉडी वेट ठीक है, 300 से ज़्यादा है वजन, तो आप इन्हें दो Bolus पर डे के हिसाब से आप दे सकते हैं लगातार तीन से चार दिन। और जो मीडियम साइज़ के पशु हैं तो इन्हें आप एक Bolus पर डे के हिसाब से दे सकते हैं। यदि जैसे यदि भेड़ बकरियों में यदि दिक्कत हो गई तो एक Bolus का तीसरा हिस्सा और कम बॉडी वेट है तो चौथा हिस्सा आप प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि ये जो सिपालेक्सिन जो टेबलेट है, इसका जो प्रेग्नेंट पशु हैं या जो दुधारू पशु हैं उनमें यदि आप प्रयोग करते हैं तो कई तरह के साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, लेकिन आपको इसको ज़्यादा प्रयोग नहीं करना है। दुधारू पशु में दूध की मात्रा को बहुत ही ज़्यादा कम कर देती है, इसलिए इसकी जगह आप दूसरी टेबलेट का भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि दूध देने वाला पशु प्रेग्नेंट नहीं हो तो आप इस टेबलेट का प्रयोग करेंगे, बहुत ही अच्छा रिजल्ट पशुओं में देखने को मिलेगा। इसी के साथ आती हैं जिस तरह से दूसरी Bolus हैं, जैसे मोक्सीवेल, जिस तरह से वेलकोन की आती है, जैसे MoxiwellBolus है जिसके अंदर साल्ट आता है, मोक्सीफ्लोक्सासिन है, लाइसोजाइम क्लोराइड है और प्लेटिनम लैक्टोबैसिलस प्लेटिनम है। अब देखो ये लैक्टोबैसिलस प्लेटिनम है, ये क्या करता है कि पशुओं में रूमन की पीएच को भी मेंटेन करता है, पशुओं में होने वाले जो रूमन के अंदर जो माइक्रोफ्लोरा है उनकी संख्या को कम नहीं हो देता, पशुओं की भूख कम नहीं होती, पशु आपका वैसे जैसे डाइट दे रहे हैं वैसे डाइट देते रहेंगे तो उसके अंदर आपको इस Bolus का बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, क्योंकि इसके अंदर साल्ट ऐसे हैं moxifloxacin, lysozyme chloride, lactobacillus plantarum, जो कि पशु में किसी भी तरह का घाव है बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक Bolus है। रिजल्ट भी इस Bolus का बहुत ही अच्छा है। देखो मैं यहाँ पर कोई भी किसी भी कंपनी का कोई ऐड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जिस कंपनी से छोटी ब्रांड हो या बड़ा ब्रांड हो, लेकिन जिसका अच्छा रिजल्ट है वह आपको इस चैनल पर सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो ये इस तरह की Bolus आती हैं, जो इस तरह की Bolus आती हैं, इस Bolus का यदि जो लार्ज Animals हैं, बड़े पशु हैं जिनका बॉडी वेट ठीक है, ठीक का मतलब है कि लार्ज Animals जिनका बॉडी वेट 400 से 500 केजी है, तो इन्हें आप एक Bolus पर डे के हिसाब से लगातार तीन दिन से लेकर के पाँच दिन भी प्रयोग करवा सकते हैं।
जिस तरह से वायरल यदि इन्फेक्टेड घाव हो गए हैं, लम, लंपी स्किन के घाव हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। एफएमडी के घाव हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है, जो तीन से पाँच दिन तक आप प्रयोग कर सकते हैं। यदि पशुओं की क्रिटिकल स्टेज है, शरीर पर बहुत ज़्यादा घाव हो चुके हैं, उसको भरने के लिए तो आप इसे दिन में दो बार भी आप इस Bolus का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन वो क्रिटिकल स्टेज में जिसमें पशुओं की बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है, शरीर पर बहुत इस तरह के Wounds हैं, उनको भरने के लिए, वरना आपको एक ही टेबलेट दिन में एक बार ही प्रयोग करनी है। मीडियम साइज़ के पशु हैं तो इसकी हाफ भाग प्रयोग करना है इस टेबलेट का, छोटे से छोटे हैं तो इस टेबलेट का पाँचवा छठा हिस्सा प्रयोग करना है। इस तरह से यदि आप इस टेबलेट का Bolus का प्रयोग करेंगे तो ये बहुत ही अच्छी Bolus है, पशुओं में प्रयोग कर सकते हैं। प्रेग्नेंट पशु हैं उनमें भी आप इस Bolus का प्रयोग करवा सकते हैं। इसी तरह से एक जो और Bolus आती है जिसके अंदर साल्ट है, जिस तरह से Bolus आती है केरस की ए एम सी फोर्ट, जिसके अंदर साल्ट आता है एमोक्सिसिलिन ट्राईहाइड्रेट जो और सल्बाक्टम सोडियम, इसके अंदर भी लैक्टोबेसिलस आता है, जो कि ये भी क्या करती है कि यदि पशुओं में किसी भी तरह के घाव हैं उनमें प्रयोग कर सकते हैं, जो इस तरह की ये टेबलेट आती है। इसका भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। ये भी आप प्रेग्नेंट पशु में भी प्रयोग कर सकते हैं। ये भी इसमें इस तरह के जो मैंने बताया आपको मोक्सीवेल में बताए थे लैक्टोबैसिलस प्लेटिनम है, वो इसके अंदर भी आते हैं, जो कि पशु की भूख व रुमन से संबंधित कोई दिक्कत पशुओं में नहीं करते हैं। तो इस तरह की Bolus हैं जो लार्ज Animals बड़े पशु हैं तो इनमें दो Bolus पर डे के हिसाब से लगातार तीन दिन प्रयोग कर सकते हैं। और मीडियम साइज़ के हैं तो एक, छोटे हैं भेड़ बकरियां तो इस एक Bolus का तीसरा चौथा हिस्सा आप अपनी भेड़ बकरियों में भी प्रयोग करवा सकते हैं किसी भी तरह के घाव। हालांकि इन Bolus के बारे में आपको मैं अलग अलग से एक डिटेल सी वीडियो बनाऊंगा, ये तो एक शॉर्ट वीडियो है कि इसी तरह का काम करते हैं। इसके अलावा भी अन्य रोगों के अंदर भी इन Bolus का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, जो यदि पशु में प्रयोग कराएंगे तो और भी अलग रिजल्ट पशु में देखने को मिलेगा। जो मैंने आपको डोज बताई है उसी के अनुरूप आपको ये प्रयोग करनी है। यदि आप अपने पशु में प्रयोग कोई भी जो एंटीबायोटिक Bolus यदि पशु में किसी भी तरह की दिक्कत हो जाती है तो उसमें ही प्रयोग करवा सकते हैं। यदि नॉर्मल है तो उस स्थिति में इन एंटीबायोटिक Bolus का प्रयोग नहीं करवाना चाहिए। तो वीडियो जितना हो सकता है पशुपालन वेटरनरी उनके साथ शेयर करें। वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।